तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही चटपटे, क्रिस्पी नए नाश्ते की रेसिपी शेयर करने जा रहे हैं। घर के सिर्फ दो चीज़ों से ये नाश्ता बन जाता है। तो यदि आप ब्रेकफास्ट में या शाम की चाय के साथ कुछ अलग खाना चाहते हो तो ये नाश्ता ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप गेहूं का आटा लिया है। इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच अजवाइन, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हल्दी और आधा चम्मच धनिया पाउडर। नमक डाल देंगे आधा छोटा चम्मच। और अब हम इन मसालों को आटे में अच्छे से मिला लेंगे। अब आटे में मोयन के लिए हमने ये एक टेबल स्पून ऑयल ली है, इसे डाल देंगे और आटे में अच्छे से मिला लेंगे। ऑयल या घी ज़्यादा नहीं डालना है, बस एक टेबल स्पून ऑयल पर्याप्त है। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका आटा गूंथ लेंगे। आटे को मुलायम नहीं रखना है, इसे थोड़ा सख्त गूंथना है। और देखिए इस तरह से हमने आटे को पूरी से भी थोड़ी सख्त गूंथी है। इसे ढककर सेट होने के लिए रख देते हैं, तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने आधा कप चना दाल को तीन से चार घंटे भिगो कर ले ली है और ये देखिए ये अच्छे से फूल गए हैं। इसकी जगह मूंग दाल भी भिगो कर ले सकते हैं। इनको हम मिक्सर जार में डाल देंगे और अब हम इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक के टुकड़े और दो से तीन टेबलस्पून पानी। ज़्यादा पानी मत डालिएगा, नहीं तो मिश्रण पतला हो जाएगा। और देखिए इस तरह से हमें इनको महीन पीस लेना है। इनको हमने बाउल में निकाल ली है। अब यहाँ पर हमने एक मीडियम साइज के कच्चे आलू को कद्दूकस करके लिया है। इनको एक से दो बार पानी से अच्छे से धुल कर लीजिएगा। और अब हम इसमें डाल देंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, थोड़ी सी अजवाइन, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और दोस्तों आलू की जगह आप इसमें बारीक कटा हुआ प्याज भी ले सकते हैं। और देखिए इस मिश्रण को हमें इस तरह से ठीक रखना है। पतला हो रहा हो तो थोड़ा सा बेसन मिला लीजिएगा। इधर आटा भी अच्छे से सेट हो गया है, तो एक बार आटे को हम और मसल कर चिकना कर लेंगे और आटे का दो पार्ट करके बड़ी-बड़ी लोई बना लेंगे। अब एक लोई लेंगे और इसे हम बेल लेंगे। इसे हमें रोटी जितना पतला और थोड़ा बड़ा बेलना है। देखिए इस तरह से। अब इसको हम चौकोर शेप में काट लेंगे। तो इसके लिए हमने पिज्जा कटर ली है, चाकू से भी आप इसे काट सकते हैं। किनारे के आटे को हटा देंगे और उसी आटे में मिक्स कर लेंगे। अब एक फोर्क लेंगे और इसे इस तरह से होल कर लेंगे। चाकू या टूथपिक भी ले सकते हैं, जो आपको आसानी लगे। इससे नाश्ता हमारा फूलेगा नहीं और क्रिस्पी बनेगा। इस तरह से पूरी रोटी पर हमने होल कर ली है। अब हम इसे इस तरह से कट कर लेंगे। इस तरह से नाश्ता हमारा जल्दी बन जाता है। इनके हमने चौकोर चौकोर पीसेस कर ली है और सारे आटे से इस तरह का चौकोर पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर ली है।
अब दाल आलू वाला ये पेस्ट लेंगे और एक चम्मच पेस्ट इन पूड़ियों के ऊपर रखेंगे। देखिए इस तरह से, और बराबर से फैला लेंगे। इस तरह से कुछ पीसेस हमने बनाकर तैयार कर ली है। एक बार में ज़्यादा बनाकर मत रखिएगा, नहीं तो नीचे से आटा गीला हो जाएगा। अब साइड में हमारा तेल भी गर्म हो गया है, तो इसमें हम ये डाल देंगे। डालते समय ध्यान रखिएगा, जो दाल वाला हिस्सा है ना, उसको हम नीचे रखेंगे। इस तरह से एक एक करके हमने सभी को डाल दी है। दाल वाले साइड से पकने में थोड़ा टाइम लगता है। तीन से चार मिनट पकने के बाद इनको हम दूसरी तरफ पलट लेंगे। आटे वाले साइड में जल्दी पक जाता है, तो दो मिनट हम इनको और तलेंगे। और देखिए दूसरे साइड से भी ये अच्छे से पक गए हैं, इनका कलर सुनहरा हो गया है। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। ये ऊपर और नीचे से क्रिस्पी होते हैं और अंदर से सॉफ्ट, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। इनको आप गर्मा-गर्म टोमेटो सॉस या धनी की चटनी के साथ सर्व करिए। ज़्यादा भी बना लेंगे तो एक से दो दिन तक खा सकते हैं, खराब नहीं होते हैं। रेसिपी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।